Welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class9th Science की बुक का chapter 9 force and Laws of Motion के इंटेक्स्ट क्वेश्चन। इंटेक्स्ट क्वेश्चन की एक और वीडियो हम इससे पहले बना चुके हैं। अब ये सेकंड वीडियो है इंटेक्स्ट क्वेश्चन की, जिसमें हम लोग पेज 126 वाली क्वेश्चन देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, if action is always equal to the reaction, explain how a horse can pull a cart. तो अगर एक्शन हमेशा रिएक्शन के इक्वल ही होता है तो हॉर्स किस तरीके से कार्ट को खींच पाता है? तो देखिए इसका आंसर है, the third law of motion states that action is always equal to the reaction but they act on two different bodies. तो एक्शन रिएक्शन के हमेशा इक्वल होता है, मगर एक्शन और रिएक्शन दो अलग-अलग बॉडीज पे लग रहे होते हैं। In this case the horse exert a force on the ground. तो हॉर्स जो है ग्राउंड पर एक्सर्ट force कर रहा है with its feet while walking. The ground exert an equal and opposite force on the feet of the horse. तो जो हॉर्स है अपने पैरों से ज़मीन पर force एक्सर्ट कर रहा है और ज़मीन जो है वो हॉर्स पर force एक्सर्ट कर रही है, यानी कि जो force है वो इक्वल है और ऑपोजिट है, which enables the horse to horse to move forward and the cart is pulled by the horse. तो इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शंस में होती है ना। देखिए जो हमारी force होती है वो इक्वल होती है और ऑपोजिट होती है, मतलब जो आपने मतलब घोड़े ने पैर से जो force लगाई है वो ज़मीन पर लगी है और ज़मीन ने उतनी ही अपोजिट force जो है वो घोड़े पे लगाई है। इसकी वजह से जो हॉर्स है वो इजीली मूव कर पाता है ज़मीन पर। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब आगे है question number 2, explain why is it difficult for a fireman to hold a hose which ejects a large amount of water at a high velocity. तो फायरमैन के लिए जो एक जैसे एक वो होता है ना पाइप जैसा होता है, उसमें से बहुत सारा पानी निकल रहा होता है, तो फायरमैन के लिए उसको पकड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल क्यों हो जाता है जिसमें से बहुत ज़्यादा पानी निकल रहा होता है? तो देखिए इसका आंसर है, the water that is ejected out from the hose in the forward direction comes out with a large momentum and equal and equal amount of momentum is developed in the hose in the opposite direction, and hence the hose is pushed backward. It becomes difficult for a fireman to hold a hose which experiences this large momentum. तो देखिए मोमेंटम बहुत ज़्यादा हो रही होती है, मोमेंटम हम लोगों ने देखी हुई है इससे पहले जब हमने चैप्टर एक्सप्लेन किया है। तो वाटर जो है वो काफ़ी ज़्यादा, अ, आगे मतलब काफ़ी ज़्यादा स्पीड से निकल रहा होता है, काफ़ी ज़्यादा force के साथ निकल रहा होता है आगे की डायरेक्शन में, और equal momentum is developed in the hose in the opposite direction. मतलब जो ये देखिए ये पर्सन है, ये फायरमैन है, इसने ये पकड़ रखा है, तो ये आगे की तरफ पानी जा रहा है ना, तो पानी आगे की तरफ जो पुश कर रहा है वो उतनी ही force बैकवर्ड डायरेक्शन में पीछे की तरफ भी लगा रहा है, इसलिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मोमेंटम से ये पानी आगे जा रहा होता है, उतनी ज़्यादा force पीछे की तरफ लग रही होती है, क्योंकि उतनी ही ज़्यादा जो मोमेंटम है वो बहुत ही ज़्यादा लग रही होती है फायरमैन पे, इसलिए उसको होस को पकड़ना, होस क्या होता है वो पानी का बड़ा सा पाइप टाइप्स होता है, तो वो अपोजिट डायरेक्शन में क्योंकि आगे की तरफ force लग रही होती है तो उतनी ही force पीछे की तरफ भी लग रही होती है, क्योंकि force इक्वल एंड अपोजिट होती है, तो इस वजह से उस पर्सन को उसको पकड़ना काफ़ी मुश्किल लगता है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है from a rifle a mass of four K G तो मास जो है राइफल का वो फोर के जी है। एक बुलेट निकली है तो बुलेट जो है वो कितने की है? फिफ्टी ग्राम की है। Is fire with the initial velocity of thirty five metre per second तो initial velocity thirty five metre per second है। तो फिर रिकॉइल वेलोसिटी मतलब देखिए फायर गन से फायर आगे की तरफ होती है ना तो बुलेट तो आगे चली जाती है और जो आ, उसके पीछे एक यहाँ पे सिंबल होता है फायर जैसे कि आगे की तरफ हुई तो वो उसके पीछे की तरफ धक्का देता है तो पीछे की तरफ वो बैकवर्ड में जाती है। तो मास जो है राइफल का वो फोर के जी आप लोगों को गिवन है। बुलेट का मास मास जो फायर उसका है राइफल का, उसको हम एम वन ले लेंगे फोर के जी और एम टू ले लेंगे मास ऑफ बुलेट। बुलेट का मास जो है वो फिफ्टी ग्राम है तो ग्राम को आपको के जी में चेंज करना पड़ेगा क्योंकि यूनिट्स हमेशा हमें सेम रखनी होती हैं। तो ग्राम को के जी में चेंज करने के लिए डिवाइडेड बाय थाउजेंड हम करेंगे। तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो और वन टू दो ज़ीरो हैं तो फाइव ज़ीरो पॉइंट तो पॉइंट ज़ीरो फाइव के जी जो है वो मास ऑफ बुलेट है। तो mass of rifle four K G हो गया, mass of bullet zero point zero five K G हो गया। और वेलोसिटी वेलोसिटी जो होती है बुलेट की वो होती है thirty five metre per second. तो thirty five metre per second velocity हो गई। तो रिकॉइल वेलोसिटी मतलब बैक जो गन पीछे की तरफ होती है उसका क्या वेलोसिटी होगी। तो देखिए मोमेंटम ऑफ राइफल जो होगी और वो मोमेंटम ऑफ बुलेट के बराबर होगी, क्योंकि law of conservation of momentum जो है वो क्या होता है, law of conservation of momentum होता है M one V one is equals to M two V two. तो मोमेंटम जो मास इंटू वेलोसिटी होता है, मोमेंटम मतलब कितना मास है और कितनी उस चीज़ की वेलोसिटी है, वही क्या हो जाता है, उसका मोमेंटम हो जाता है। तो मोमेंटम ऑफ राइफल, राइफल का जितना मोमेंटम है और बुलेट का जितना मोमेंटम है, उन दोनों को हम लोग इक्वेट कर देंगे। तो मोमेंटम ऑफ राइफल है एम वन वी वन, तो एम वन हमारे पास क्या है, फोर के जी, यहाँ पर ऊपर देखिए कि एम वन फोर के जी है और वी वन क्या है, वेलोसिटी ऑफ बुलेट क्या है, हम लोगों को निकालनी है, हमारे पास है ही नहीं। एम टू हमारे पास है, mass of sorry momentum of rifle हमें निकालना है ना। देखिए क्या है कि हमें मास ऑफ राइफल गिवन है बट वेलोसिटी नहीं गिवन है, बट हमें मास ऑफ बुलेट भी गिवन है और बुलेट की वेलोसिटी भी हमें गिवन है। तो फोर इंटू वी वन है is equals to zero point zero five into thirty five है ना, ये चीज़ आ रही है। तो zero point zero five into thirty five आप मल्टीप्लाई करेंगे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव को अगर आप लोग थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा वन पॉइंट सेवन फाइव। ये आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। और अब क्या होता है ना, जिसकी वैल्यू हमें निकालनी होती है उसको हम लोगों को नीचे ले जाना होता है डिवाइड में। तो वी वन यहाँ पे था, फोर को आप डिवाइड में ले जाएंगे तो वन पॉइंट सेवन फाइव अपॉन में फोर आ जाएगा, है ना। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा वी वन की वी वन आ जाएगा zero point four three seven five. तो रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ राइफल आ जाएगी zero point four three seven five metre per second. Simply कुछ नहीं करना है, एम वन वी वन ये होता है M one V one is equals to M two V two, इसमें वैल्यूज़ पुट करनी है और आपका आंसर आ जाएगा। एम वन की जगह फोर, वी वन निकालना है, एम टू की जगह ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव और वी टू की जगह थर्टी फाइव, बस वैल्यूज़ पुट करनी है और आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू ऑब्जेक्ट्स ऑफ मास, दो ऑब्जेक्ट हैं, एक का मास है हंड्रेड ग्राम और एक का मास है टू हंड्रेड ग्राम। एक ऑब्जेक्ट का मास है सौ ग्राम और दूसरे ऑब्जेक्ट का जो मास है वो है दो सौ ग्राम, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट जो है उसका मास है हंड्रेड ग्राम, दूसरे का है two hundred gram. Are moving along the same line and direction with the velocity of two metre per second and one metre per second respectively. तो एक ऑब्जेक्ट जो है, एक जिसका मास हंड्रेड ग्राम है वो टू मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है, दूसरा जिसका टू हंड्रेड ग्राम है वो वन मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है। अब वो टकरा गए हैं, they collide and after the collision the first object moved at the velocity of this, तो determine the velocity of second. फिर दो ऑब्जेक्ट मूव कर रहे थे, ठीक है, फिर वो टकरा गए, फिर उनकी वेलोसिटी चेंज हो गई, वेलोसिटी चेंज होकर पहले वाले की इतनी हो गई तो दूसरे की कितनी होगी वो हमें बताना है। तो हमें यहाँ पर देखिए एम वन आप लोगों को एम जी ग्राम में दिया था तो के जी में निकाल लिया, एम टू ग्राम में दिया था तो के जी में, के जी में कैसे निकालते हैं, टू हंड्रेड अपॉन थाउजेंड, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटे तो एक ज़ीरो तो है तो आगे आप पॉइंट लगा देंगे टू के, तो ज़ीरो पॉइंट टू इस तरीके से। और यू वन हमें टू मीटर पर सेकेंड दिया था और दूसरे की velocity one metre per second दी थी, तो कोलिजन से के बाद वेलोसिटी ये हो गई। तो हम लोगों ने फॉर्मूला और डेरिवेशन सब कुछ चैप्टर में पढ़ रखा है। जब कोलिजन होता है ना किसी भी ऑब्जेक्ट का तो ये फॉर्मूला लगता है, ये वाला, ठीक है। फॉर्मूला लगता है M one U one plus M two U two, क्योंकि है ना इनिशियल वेलोसिटी दोनों की और फिर दोनों की final velocity, M one mass तो उतना ही रहेगा, वी वन और M two V two, velocity change हो जाएगी। तो फाइनल वेलोसिटी को वी लेते हैं, तो एम वन देखिए यहाँ पर क्या है, एम वन है पॉइंट वन, तो पॉइंट वन रख दिया, यू वन इनिशियल वेलोसिटी है टू, तो टू रख दिया, एम टू हमारे पास पॉइंट टू है और you to one है, तो ये सारा हमने यहाँ पर पुट कर दिया। और फिर यहाँ पर देखिए ज़रा एम वन हमें हमारे पास पॉइंट वन है, यही है सेम, वी वन हमारे पास दे रखा है कोलिजन के बाद एक वेलोसिटी हमें दे रखी है वन पॉइंट सिक्स सेवन, वो रख दी। एम टू हमारे पास पॉइंट टू है और वी टू हमें निकालना है, तो सिंपली आपको कैलकुलेशन करनी है, zero point one into two, zero point one into two हो जाएगा पॉइंट टू और zero point two into one हो जाएगा पॉइंट टू, तो पॉइंट टू पॉइंट टू क्या हो गए, पॉइंट फोर हो गया, है ना। और फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए इसकी इससे मल्टीप्लाई हुई, ज़ीरो पॉइंट वन की वन पॉइंट सिक्स सेवन से मल्टीप्लाई हुई तो आ गया zero point one six seven, और ज़ीरो पॉइंट टू की वी टू से मल्टीप्लाई हुई तो zero point two into V two आ गया, ये चीज़ हो गई। अब zero point two, zero point two, zero point two plus zero point two क्या बनता है, ज़ीरो पॉइंट फोर बन जाता है, तो ज़ीरो पॉइंट फोर बन गया यहाँ पर। अब देखिए ये जो यहाँ था ना इक्वल टू से इस तरफ से यहाँ आ गया, तो जो प्लस में होता है वो माइनस में, तो ज़ीरो पॉइंट फोर को आप लोग माइनस कर देंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ तक देखिए ज़रा, ज़ीरो पॉइंट फोर में से आप zero point one six seven को माइनस कर दीजिए। और देखिए पॉइंट हमें तो वी टू को अकेला छोड़ना है ना। देखिए मैंने मैथ्स में भी आप लोगों को समझाया है कि जिसकी भी वैल्यू हमें निकालनी होती है उसको हमें अकेला छोड़ना होता है। तो हमें वी टू की वैल्यू निकालनी है तो हमें वी टू को अकेला छोड़ना पड़ेगा, तो वी टू को जब अकेला छोड़ेंगे तो पॉइंट टू नीचे आ जाएगा, तो पॉइंट टू यहाँ पर नीचे आ गया, यहाँ पे देखिए इस तरीके से। और फिर बस आपको इसको सॉल्व कर लीजिए, तो Zero point four minus one point zero point four minus zero point one six seven आप करेंगे तो आंसर आ जाएगा zero point two three three और अपॉन में ज़ीरो पॉइंट टू है, इन दोनों को आप डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा one point one six five metre per second. तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो वेलोसिटी ऑफ सेकंड ऑब्जेक्ट क्या है, सेकंड ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ये है। तो सिंपली आप लोगों को वैल्यूज़ ही तो पुट करनी है, आपने सारी की सारी जो चीज़ें थी वो आप लोगों ने लिख दी, क्वेश्चन में गिवन थी, फिर उसके बाद आपने ये वाला फॉर्मूला लगाया है, ये वाला ये फॉर्मूला आप लोगों ने लगा दिया, इसमें वैल्यूज़ पुट कर दी और बस कैलकुलेशन करके आंसर निकाल दिया। तो ये हम लोगों के हो गए कुछ और क्वेश्चंस जो नेक्स्ट पेज के थे। अब हम एक्सरसाइज के क्वेश्चंस देखेंगे या फिर जो भी बच्चे होंगे वो देखेंगे। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.